शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें दुक, वो क्या? कल जब तुम अपने ससुराल चली जाओगी तो घर कितना खाली खाली लगेगा बहुत याद आएगी है में तमारी क्या भाईजान आप तो ऐसे बात कर रहे हैं जिसे शादी के बाद ना हम आपसे कभी मिलने ही नहीं वाले साजड़ साज़ झाल झाल पाइस Сам उल राग्द आङेचर व्टाच altered भाइस मैंस भाइसम अब में फ़य, हालू, हालू हालू, कुई हे, फ़य कर दो कर दो कर दो अब इस मर्डर केस के बारे में हमें कुछ इंफर्म करना चाहोगे देखे, हमें अपना काम करने दिछे प्लीज, साइड़े, प्लीज, हमें अपना काम करने दिछे जैसे कि आप देख रहे हैं, अमनपास तीन दाहाडे एक गाइंग वर में मारा गया है मौत गोली के लगने के वज़े से हुई है पुलिस की इंविस्टिकेशन जारी है कातिल अब तक फरार है मैं निकिता कैमेरमन राजन के साथ खबर कल तक की पार्ट ने जाए जी, आसलाम आले कुम आले कुम्सलाम अमन के बारे में सुनके बहुत दुख हुआ आप ठीक है? जी कुशिश करें दरसल उसी बारे में बात करनी थी हीना ये निका नहीं हो सकता हम माफी मांगना चाते हैं हलाकि हम समझ रहे हैं कि आपके हालाद अच्छे नहीं है लेकिन हम और हमारे परेवार वाले ये सा मैटर से दूर रहना चाते हैं आप समझ रहे हैं ना? हम समझ सकते हैं हमने कहा था आप से भाईजा कि गलत काम छोड़ दीजे लेकिन अपने हमारी एक नहीं मानी काश हम आपको उस ही वाक तरोक लेते लेकिन जिसने भी आपको मारा है ना भाईजा उसे भी छोड़ें के नहीं ढून निकालें के उसे छोड़ें के नहीं मेडम, मेडम तरवाजा खोलिए मेडम मेडम, मेडमी मार्थे का मुझे तरवाजा खोलिए मेडम मेडम, मेडमी मार्थे का मुझे तरवाजा खोलिए मेडम मेडम, मेडमी मार्थे का मुझे तरवाजा खोलिए मेडम रिलाक्स, रिलाक्स. यह, यह क्या कर रहा है? शान्त, हम सिब ओके. एना, हमें आपसे सिब कुछ बात करनी है. एना. हमें माफ करती, जी. हम नहीं भाई गुमारा. वेकिन हम क्या करते हैं? अन्होंने उमारे सिर तर बंदूग रखे वीश्टी. यह तो वो हमें मारते हैं, और यह ज़िएू हमनें इन क्या मारते हैं, प्र भी करते हैं जी परम्हें. भाई अमें एक मौका दीजिये ना, प्लीज, मौका दिये, तो द्रग्स का गोडाउन खोल लिया, अब नहीं साजिद, अब मौका नहीं वार्णिंग दे रहे, तुबारा यहां तिक मठ जाना, समझे, और तुम, इन द्रग्स को जब्त करो, और इस गोडाउन को आग देख मत जाना, इना हम जानते हैं, भाई के जाने के बाद, तुम बहुत अकेली होगी होगी ना, हम सिर्फ इतना कहने आए हैं, कि तुम्हें किसी भी चीज की जरूत लगे तो हम हैं, का भी केला मत समझना, dapat को, बढ़िक होगी गरो हो Èम थे लतकरे, कि चुम्हें कवा ने भाई कोमारा, मतभी होगी हो मतुम риुक, अर्भा होगी है나 वालो होगी है मतए अ एसला, बखेटー morning बखेटー morning रुक चाहिए माफ रुक चाहिए आपके पहना इमाहम हमें पुलिस कर फ़र्म करने से ही है नमस्कार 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 मैं रॉनित बोस रॉय जुर्म और जजबाद में आपका स्वागत करता हूँ बड़े शेहरों में पैसो की चका चौनक सर शेहर के युवा को भटका देती है और वो जल्द से जल्द अमीर होने के चकर में जुर्म का खतरनाक रास्ता अपना लेती है साजिद और अमन के साथ भी ऐसा ही हुआ दोनों ने जुर्म के जरीए फूब पैसे कमाए बैसे तो साजिद और अमन पक्के दोस्त लेकिन कहते हैं ना लालच और पैसा भाई भाई को भी लड़वा देती है 24 साल की जवान उम्र में अमन को अपनी जानगवानी पड़ी अमन अपनी भेहन हिना से बेहत प्यार करता था अपर आज हिना अकेली खड़ी रो रही है और उसके भाई का कातिल परार है हिना का अब एक ही मपसद है साजिद को उसके किये की सिजा दिल्माए आगे क्या हुआ आईये देखते है ठीक रिपोर्ट दर्ज करवा देते हैं और कहीं साजिद दिखे तो सीधा मुझे कॉल करिये मड़म ये सब इंफोमेशन आपको कल रात को देनी चीए गैंग वार का मामला है अब तक तो साजिद फरार हो गया रहेगा अब गुंडे मवालियों से दोस्ती करो भी तो और क्या नतीजा होगा एनिवे राजानिन की फाइस लेके मेरे केबिन में हो जी सर अब लोग नशिंत रहिए दोन्ट वरी साजिद जल्दी जेल में होगा अब आप आप अराम से ज़र जाएए ओके? इस सारे गिफ्ट तुम्हारे लिए आमान भाई? शुरिया भाईजान इस साथे शुरिया भाईषीपिप्ट थे, डीकी डीकीला, भाईभाई, इस संदेचान, चैनल, भाईभाई, जी अब आप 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 आपया भाई, जी मैं अभीशेक, आमान भाई, मेरे बड़े बाईजाय थे, कि एसल उन्हों नहीं मुझे पढ़ाय लिखाया था और अज उन्हीं की बदौलत में एक सॉफ्टेर एंजीनियर नहीं के इनके बहुत तकलीफ हुआ जा जा जिए माफ कीजेगा मैं तो बस यह चलाया है मैं पाद मात नहीं नहीं आए अए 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 वानी जी मैंने सुन है साजद अंडग्राउंड हो गया है साप कभी तो अपने बिल के बाहर आता ही है और फिर कोचला भी जाता है मैं साजद को ढूणने में मदख कर सकता हूँ कैसे एक है वो साइड इंकम के लिए हाँ जैसे कुछ इंफोर्मिशन मिलती है मैं आपको कॉल करता हूँ तब तक मेरा काड ले वीजी तब तक मेरा काड ले वीजी कितना अच्छा लड़का ढूंड़ा है तुम्हारे लिए हमें मालूम है हमारी बेहन की खुशी किस में है बस एक बात का दुख है हमें कल जब तुम अपने ससुराल चली जाओगी तो घर कितना खाली खाली लगेगा बहुत याद आएगी हमें तमारी हमें माफ कर सेजी हमने भाई को मारा एक हम क्या करते उन्होंने हमारी सिर पर बंदूग रखे वी ती जटो वो हमें मारते हैं तो हमने मारते तो मैंने चूश किया कि अब गुंडे मवालियों से दोस्ती करो भी तो और क्या नतीजा होगा हम पुलीस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं जब तक हम भाईजान की मौत का बदला नहीं ले लेते हैं तब तक हम चैन से नहीं सोपाएंगे आप हमारा एक काम करेंगे करेंगे